इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें दिन भर के मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार जानना आप सभी दोस्तों के लिए बेहद ही जरूरी है। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी इंडिया गठबंधन के समर्थन में हैं, कांग्रेस पार्टी के समर्थन में हैं, तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा दोस्तों हैशटैग वी सपोर्ट इंडिया. दरअसल दोस्तों पहली बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में पीएम मोदी का राजस्थान का दौरा हुआ था, जहां पर उन्होंने एक चुनावी रैली को संबोधित किया और इस बार के विधानसभा के चुनाव में भाजपा के अंदर साफ तौर पर अंदरूनी कलह देखने को मिल रही है। लेकिन इन सब के बीच में पीएम मोदी के दौरे के ठीक बाद राज्य के अंदर यहां पर केंद्रीय एजेंसियां एक्टिव कर दी गई हैं। ईडी ने राजस्थान के मंत्री राजेंद्र यादव के जुड़े कई ठिकानों पर छापेमारी की है। ईडी ने राजस्थान के गृह राज्य मंत्री राजेंद्र यादव और उनके करीबी सहयोगियों से जुड़े कई ठिकानों पर ताबड़तोड़ छापेमारी की है, जिसके बाद राजस्थान की सियासत और भी गर्मा गई है। बताते चले यहाँ पर आप लोगों को, इंडिया गठबंधन के कई नेताओं ने यहां पर आरोप लगाया है कि भाजपा 24 के चुनाव से पहले केंद्रीय एजेंसियों का खुलेआम दुरुपयोग करेगी और अब वैसा होता हुआ भी नजर आ रहा है। एक तरफ राजस्थान में चुनाव है, वहां पर एजेंसियां एक्टिव कर दी गई हैं, तो वहीं दूसरी तरफ झारखंड, बिहार जैसे राज्यों में भी केंद्रीय एजेंसियां खुले तौर पर एक्टिव नजर आ रही हैं। ये यहाँ पर खबर है दोस्तों। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में सदन के अंदर रमेश बिधूड़ी ने दानिश अली को लेकर के की थी विवादित टिप्पणी, जिसके बाद भाजपा ने ना तो कोई कार्रवाई की, बस एक नोटिस जारी करके यहां पर खाना पूर्ति कर दी। यहां तक कि स्पीकर ने भी रमेश बिधूड़ी पर कोई भी अब तक कार्रवाई नहीं की है। और इन सब के बीच में आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत की तरफ से एक बयान आया है, जिसमें आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत ने कहा है कि मुस्लिम भी हमारे हैं, यह देश जितना हमारा है उतना ही उनका भी है। ये यहाँ पर बयान आया है मोहन भागवत की तरफ से। 24 के चुनाव से पहले भाजपा के अंदर हड़कंप देखा जा सकता है साफ तौर पर कि मोहन भागवत भी अब यहाँ पर ऐसे बयान दे रहे हैं, जिसके बाद सोशल मीडिया पर लोगों ने जमकर के उनको ट्रोल भी किया है। एक सोशल मीडिया के यूजर ने कहा है कि अगर मुस्लिम भी आपके हैं तो तुरंत रमेश बिधूड़ी पर कार्रवाई कीजिए, उनको पार्टी से निष्कासित करवाइए। और वहीं एक अन्य यूजर ने कहा है कि आपने और आपकी पार्टी ने नूपुर शर्मा पर क्या कार्रवाई की थी, आपने और आपकी पार्टी ने अनुराग ठाकुर पर क्या कार्रवाई की थी जब उन्होंने विवादित बयान दिया था मुसलमानों को लेकर के।
आपने और आपकी पार्टी ने कपिल मिश्रा पर क्या कार्रवाई की थी? कुछ भी आपकी पार्टी ने कार्रवाई नहीं की, लेकिन अब 24 का चुनाव है तो आप ऐसे बयान दे रहे हैं जिससे मुसलमानों का वोट आपकी पार्टी को मिल जाए, लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है। ये यहाँ पर सोशल मीडिया पर दोस्तों लोगों की राय सामने निकल के आई है। मोहन भागवत के इस बयान पर अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दोस्तों आप सभी लोग जरूर बताइएगा। एक और बड़ी खबर बताते चलें, सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र की मोदी सरकार को लगा दी है जमकर के फटकार। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि आपने हमारी 80 फाइलें क्यों लटका करके रखी हैं। जी हां दोस्तों, एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट और केंद्र सरकार आमने सामने है। क्या है पूरी खबर, क्या है मामला, बताते चलें। न्यायाधीशों की नियुक्ति को लेकर के कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच में एक बार फिर से टकराव की स्थिति पैदा हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने सवाल किया है कि केंद्र ने अभी तक उच्च न्यायालयों की सिफारिशें कॉलेजियम को आखिर क्यों नहीं भेजी हैं, आखिर क्यों देरी की जा रही है। नामों को मंजूरी देने में केंद्र सरकार के द्वारा देरी का आरोप लगाने वाली याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए न्यायमूर्ति संजय किशन कौल और न्यायमूर्ति सुधांशु धूलिया की पीठ ने कहा है कि वे मामले की बारीकी से निगरानी कर रहे हैं। न्यायमूर्ति संजय किशन कौल ने केंद्र को संबोधित करते हुए कहा है कि उच्च न्यायालय के 80 नाम 10 महीने की अवधि से लंबित हैं, ये बहुत ही गंभीर मुद्दा है। इसके साथ ही जस्टिस संजय किशन कौल ने आगे कहा है कि मेरे पास इस बात की जानकारी है कि कितने नाम लंबित हैं। अपनी टिप्पणी में उन्होंने आगे कहा है कि मुझे बहुत कुछ कहना है, लेकिन मैं खुद को इस बार रोक रहा हूं, मैं चुप हूं क्योंकि अटॉर्नी जनरल ने जवाब देने के लिए एक हफ्ते का समय मांगा है, लेकिन अगली तारीख पर मैं बिल्कुल भी चुप नहीं रहूंगा। ये यहां पर देख सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में मामला गरमाया है। तो वहीं एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। हाई कोर्ट ने मानहानि शिकायत के खिलाफ राहुल गांधी की याचिका के संदर्भ में महाधिवक्ता की राय मांगी है। क्या है पूरी खबर, मामला आप लोगों को बताते चलें। बॉम्बे हाई कोर्ट ने कांग्रेस के नेता राहुल गांधी के द्वारा पीएम मोदी के खिलाफ कथित टिप्पणी को लेकर के मजिस्ट्रेट अदालत के द्वारा उनके खिलाफ शुरू की गई मानहानि की कार्रवाई को चुनौती देने वाली याचिका में शामिल कानूनी मुद्दों पर महाराष्ट्र के महाधिवक्ता से राय मांगी है। बताते चले, राहुल गांधी के द्वारा निचली अदालत के समन को चुनौती देने के बाद हाई कोर्ट ने नवंबर 2021 में मजिस्ट्रेट को सुनवाई स्थगित करने का निर्देश दिया। तब से ही हाई कोर्ट के समक्ष राहुल गांधी की याचिका पर सुनवाई समय-समय पर स्थगित होती रही और अब पूरे मामले पर सुनवाई हुई है। इसके साथ ही एक और बड़ी अपडेट की तरफ दोस्तों बढ़ते हैं।
भाजपा को अब उसी की भाषा में करारा जवाब देंगे कांग्रेस के नेता Rahul Gandhi. जी हाँ दोस्तों, इस समय की बेहद बड़ी खबर आ रही है। कांग्रेस के नेता Rahul Gandhi की तरफ से अयोध्या के दौरे पर जा सकते हैं Rahul Gandhi. रामलला के दर्शन करने के लिए टीम के सदस्यों ने आचार्य से मुलाकात की है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi निकट भविष्य में रामलला के दर्शन करने के लिए जा सकते हैं अयोध्या के दौरे पर। बताते चलें, यह संभावना Rahul Gandhi के मुख्य सलाहकार एवं राजीव गांधी फाउंडेशन के सीईओ विजय महाजन की गत सोमवार को अयोध्या की गोपनीय यात्रा से प्रशस्त हुई है। यात्रा के दौरान उन्होंने कुछ चुनिंदा संतों सहित यहां पर राम जन्मभूमि के मुख्य आचार्य सत्येंद्र दास से उनके आश्रम पर पहुंच करके भेंट की और जिसके बाद यहां पर बताते चले अटकलें लग रही हैं कि जल्द ही Rahul Gandhi का अयोध्या का दौरा हो सकता है। बताते चले यहां पर महाजन के साथ में Rahul Gandhi की टीम के दो तीन और महत्वपूर्ण सदस्य भी मौजूद रहे, जिसके बाद अब अटकलें लग रही हैं कि Rahul Gandhi का जल्द ही अयोध्या का दौरा हो सकता है। इस बीच एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। दिल्ली से खबर सामने निकल के आ रही है, एमसीडी की बैठक में जबरदस्त हंगामा देखने को मिला है। आम आदमी पार्टी के पार्षदों ने उठाया बीजेपी के सांसद रमेश बिधूड़ी का मुद्दा, इस्तीफे की मांग यहां पर तेज हो गई है। दिल्ली नगर निगम में सदन की बैठक के दौरान जमकर के हंगामा देखने को मिला है। जैसे ही सदन की कार्रवाई शुरू हुई, आम आदमी पार्टी के पार्षदों ने बीजेपी के नेता रमेश बिधूड़ी की ओर से अमर्यादित भाषा के इस्तेमाल को लेकर के हंगामा करना शुरू कर दिया। इस दौरान आम आदमी पार्टी के पार्षदों ने निंदा प्रस्ताव रखते हुए लगातार नारेबाजी करते हुए यहां पर विरोध दर्ज करवाया है। दरअसल दोस्तों, आप लोगों को यहां पर बताते चले, रमेश बिधूड़ी पर अब तक कोई भी कार्रवाई नहीं हुई है। मुद्दे में यहां पर लगातार विपक्ष हमलावर है और उनको यहां पर पार्टी से निकालने की मांग भाजपा से कर रहा है, लेकिन भाजपा ने पूरे मामले पर चुप्पी साधी हुई है। लेकिन हाँ, भाजपा पूरी तरह से एक तरह से देखा जाए तो रमेश बिधूड़ी के ही समर्थन में उतर आई है, क्योंकि कई नेताओं ने उनके समर्थन में बयान दिया है, जिसके बाद दानिश अली ने बयान जारी करके कहा कि भाजपा को पूरी तरह से यहाँ पर रमेश बिधूड़ी ने बेनकाब कर दिया है और रमेश बिधूड़ी को भाजपा का ही संरक्षण प्राप्त है। ये यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को दोस्तों शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और चैनल पर न है तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।